Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारतीय वायुसेना इंडियन एयरफोर्स की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म को आप मोबाइल से कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ये एडवर्टाइजमेंट है ये फ्रेंड्स आपके अग्निवीर बैच 01/2023 के लिए है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस वैकेंसी या नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी फ्रेंड्स आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें फ्रेंड्स ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे फ्रेंड्स कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं मोबाइल से। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो सबसे पहले फ्रेंड्स देखिए ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहां से आप इसमें आवेदन करते हैं। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब मोबाइल से फ्रेंड्स फॉर्म फिल करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही होगी आपको, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, जिससे आपकी जो सारी प्रॉब्लम है वो इस वीडियो में सॉल्व हो जाएंगी। तो यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको एक रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो न्यू यूजर या रजिस्टर वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। साथ में फ्रेंड्स क्योंकि क्रोम ब्राउजर है तो आप ये तीन डॉट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो ये डेस्कटॉप मोड है ये आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, जिससे जो आपकी विंडो है वो डेस्कटॉप मोड में ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर जो बेसिक जानकारी है जिसमें आपको आपका नाम देना है, आपका फादर नेम देना है, आपका मदर नेम देना है, साथ में आपकी जो active and valid mail ID है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करने वाले हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपका नाम, father name, mother name enter करने के बाद आप यहाँ पर अपनी जो मेल आईडी है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। नीचे फ्रेंड्स नेशनलिटी ऑप्शन है तो ये आपका ऑटोमेटिक यहाँ पर सेलेक्टेड है जो कि इंडियन है। नीचे आपको ऑप्शन मिलता है जेंडर का, जिसमें मेन प्रॉब्लम है जो कि जेंडर आपको यहाँ पर मेल और फीमेल आपको दिया गया है, ये आपके यहाँ पर सेलेक्ट नहीं होता। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको करना क्या है, आपको जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक कीबोर्ड सर्च करना है, हैकर्स कीबोर्ड, और जब आप इसे यहाँ पर सर्च करेंगे तो आप फ्रेंड्स इसे इंस्टॉल कर सकते हैं अपने मोबाइल में। और इंस्टॉल करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर इसे ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा, जहां पर आपको कुछ सेटिंग यहां पर करनी होगी। सबसे पहले है इनेबल कीबोर्ड, तो आप यहां पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहां पर देखिए जितने कीबोर्ड आपके मोबाइल में है वो सब आपको शो करेंगे। इसमें आपको जो ये कीबोर्ड मिलेगा इसको आपको यहाँ पर इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आप इसे बैक करेंगे। इसके बाद है इनपुट लैंग्वेज। इनपुट लैंग्वेज में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए लैंग्वेज की लिस्ट मिल जाती है, तो आप यहाँ पर इंग्लिश यूनाइटेड किंगडम का जो ऑप्शन है इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। ये सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है सेट इनपुट मेथड का, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो चूज इनपुट मेथड है इसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इस कीबोर्ड को सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद आप इसे ओके कर सकते हैं।
इसके बाद लास्ट स्टेप जो है वो है सेटिंग का। आप सेटिंग पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए जो ये हाइट है आपकी पोर्ट्रेट की, इसको आप 40% कर देंगे। इसके बाद जो लैंडस्केप है इसे भी फ्रेंड्स आप यहाँ पर 40% कर सकते हैं और ये करने के बाद आप इसे ओके कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ये ऑप्शन है कीबोर्ड मोड पोर्ट्रेट का, इसमें आप यहाँ पर जो नीचे वाला ऑप्शन है फुल फाइव रो लेआउट, इसे आप सेलेक्ट कर लेंगे और नीचे वाले ऑप्शन में भी आप इसे ही सेलेक्ट कर लेंगे। ये सेलेक्ट करने के बाद सबसे लास्ट में आपको थोड़ा स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा जो कि है फ्रेंड्स आपके यूज परमानेंट नोटिफिकेशन का। तो आप यहाँ पर ये आपका अनटिक होगा, आप इसे यहाँ पर टिक करके इसे एक्टिवेट कर देंगे। एक्टिवेट करने के बाद फ्रेंड्स आपका जो यहाँ का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप आएंगे अपने इस पोर्टल पर जहां पर अब आपको उसको सेलेक्ट करना है। सबसे पहले फ्रेंड्स आप जेंडर वाले फोल्डर को सेलेक्ट कर लेंगे, जिससे आपके सामने जो मेल एंड फीमेल का ये ऑप्शन है ये आपके सामने ओपन हो जाए। ये जब आपके सामने ओपन हो जाएगा तो आपने जो नोटिफिकेशन ओपन किया है जिसमें आपको ये कीबोर्ड का शो का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने यहाँ पर जो कीबोर्ड है ये ओपन हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर एक ऑप्शन है कंट्रोल का, तो आप ये कंट्रोल का जो ऑप्शन है इसे आप एक्टिवेट कर देंगे। एक्टिवेट करने के बाद फ्रेंड्स इस कंट्रोल के ऊपर जो एरो है इसको आप टिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने यहाँ पर मेल एंड फीमेल का ऑप्शन यहाँ पर ऑटोमेटिक आपको सेलेक्टेड मिलेगा। जब आपको यहाँ पर ये ऑप्शन मिलेगा उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक एंटर का ऑप्शन मिलता है, आप इस एंटर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद देखिए ये ऑप्शन आपका यहाँ पर सेलेक्ट हो जाता है। ऐसे ही फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जब सेलेक्ट इसे करना है तो आपको इसे ओपन रखना है। इसके बाद यहाँ से कीबोर्ड को आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। इसके बाद कंट्रोल दबाना है और उसके बाद फ्रेंड्स जो एरो है कंट्रोल के ऊपर ये आपको थोड़ी देर दबा के रखना है, जिससे इसके ऊपर जो एरो है वो आ जाएगा। और इसके बाद फ्रेंड्स आप वैसे ही इसको मेल या फीमेल जो भी आप सेलेक्ट करना चाहें वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर एंटर करना है और उसके बाद जनरेट ओटीपी करना होगा। इसके बाद आपके पास एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी डालकर आप यहाँ पर इसे वेरीफाई करेंगे और इस कैप्चा कोड को फिल कर कर साइन अप कर लेंगे। अब देखिए मोबाइल से रजिस्ट्रेशन करने में प्रॉब्लम आती ही है, अगर आप इन चीज़ों को कर सकते हैं तो आप मोबाइल से रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। अगर आपको इन डिटेल्स को करने में दिक्कत आ रही है तो फ्रेंड्स आप रजिस्ट्रेशन पीसी या लैपटॉप से कर सकते हैं और उसके बाद अपने मोबाइल से लॉगिन करके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाता है, रजिस्ट्रेशन के बाद एक पासवर्ड आपकी मेल आईडी पर आएगा, वो आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद इस कैप्चा कोड को फिल कर कर यहाँ से फ्रेंड्स आपको साइन इन कर लेना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको रीसेट करना है पासवर्ड। अब पासवर्ड कैसा होना चाहिए तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको देखिए आपको यहाँ पर कहा गया है कि पासवर्ड में देखिए आपके upper case, lower case, number और स्पेशल कैरेक्टर पासवर्ड में होना ज़रूरी है। तो आप यहाँ पर कोई भी पासवर्ड बना सकते हैं जिसमें फ्रेंड्स आपको जो यहाँ पर गाइडलाइन दी गई है वो आप फुलफिल करते हो। जैसे आपने स्मॉल लेटर्स यूज़ किए, आपने कैपिटल लेटर्स यहाँ पर यूज़ किए। इसके अलावा फ्रेंड्स आप यहाँ पर नंबर्स यूज़ कर सकते हैं और आप यहाँ पर कोई भी स्पेशल करेक्टर आप यूज़ कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से जो पासवर्ड है वो आपको बनाना है, पासवर्ड को कन्फर्म करना है और उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देना है।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए आपका जो नया पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा वो पासवर्ड डालकर और एक कैप्चा कोड डालकर आप यहाँ से साइन इन कर सकते हैं। साइन इन करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस पेज है, इंस्ट्रक्शंस को आप ध्यान से चेक कर लें, यहाँ से इसे डिक्लेयर करें और उसके बाद कंटिन्यू टू रजिस्ट्रेशन पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स पहला स्टेप है फिल एप्लीकेशन फॉर्म का। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा। आप इसे यहाँ से डिक्लेयर करके एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो जानकारी है वो आपको फिलअप मिलेगी। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपलोड करना है टेंथ या मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट। तो आपको चूज फाइल पर क्लिक करना होगा, पीडीएफ फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना है। अगर आपके पास ये नहीं है तो फ्रेंड्स आप उसे स्कैन करके पहले ही अपने मोबाइल में सेव करके रखें पीडीएफ फॉर्मेट में और उसके बाद आप यहाँ पर इसे अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपसे यहाँ पर पूछेगा कि आप सर्विंग है, अगर मान लीजिए आईएफ में, तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। इसके बाद है आपका DOB means date of birth. तो आपको जो डेट ऑफ बर्थ का ये फॉर्मेट दिया गया है, इन्हीं के बीच में आपका जो जन्म है वो होना चाहिए। तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो डेट, मंथ एंड ईयर जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको इस डाटा को यहाँ से सेव एंड कंटिन्यू कर देना होगा। डाटा जब आपकी एक बार सेव हो जाएगी आप इसे यहाँ से क्लोज कर देंगे। इसके बाद क्वालिफिकेशन में देखिए तीन क्वालिफिकेशन आपसे पूछी गई हैं, या तो आप बारहवीं क्लास पास आउट हैं इंग्लिश के साथ और साथ में विद या विदाउट फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स है, या फिर तीन साल का डिप्लोमा है, या फिर दो साल का वोकेशनल कोर्स आपने यहाँ पर किया हुआ है। आप इनमें से कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स नीचे आपसे यहाँ पर पूछेगा कि फ्रेंड्स मिनिमम जो परसेंटेज रिक्वायर्ड है वो आपकी फुलफिल है या नहीं है। अब आपके पास फ्रेंड्स मान लीजिए फिजिक्स या मैथमेटिक्स एज ए सब्जेक्ट है तो आप यस कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर साइंस सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको जो ग्रुप कैटेगरी है उसमें फ्रेंड्स आप साइंस सब्जेक्ट यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको बोर्ड का नाम देना होगा। अगर आपके पास यहाँ पर देखिए फिजिक्स एंड मैथ नहीं है तो आप सिंपली नो करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपके पास आर्ट्स है, कॉमर्स है तो आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आप other than science subject select कर लेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको आपका एजुकेशन बोर्ड सेलेक्ट करना है तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी बोर्ड रहा है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको देना है आपके ट्वेल्थ की परसेंटेज। अब यहाँ पर आपसे कहा गया है 59.99% भी अगर आपकी है तो आप 59% ही एंटर करेंगे। तो ये फ्रेंड्स आपकी ओवरऑल परसेंटेज है जो कि आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स परसेंटेज एंटर करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलता है आपके देखिए ओरिजिनल स्कैन कॉपी, जो कि फ्रेंड्स आपको अपलोड यहाँ पर करनी होगी, जिसमें आपके एग्रीगेट मार्क्स और आपके इंग्लिश के जो नंबर्स हैं वो आपके मेंशन हो। तो आप चूज फाइल पर क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपलोड कर देंगे।
नीचे फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है एंटर परसेंटेज ऑफ इंग्लिश। अब आपको इंग्लिश के जो नंबर है आपके वो आपको यहाँ पर देने होंगे। नीचे है फ्रेंड्स आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सब्जेक्ट आपने टेन प्लस टू में इंटरमीडिएट इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन में अगर आपके पास है तो आप यस कर सकते हैं, नहीं आया है तो आप यहाँ पर नो कर देंगे। आपके पास कंप्यूटर नॉलेज है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। किस तरह की नॉलेज है तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पर उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। कोई एडिशनल मार्कशीट अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर यस कीजिए, नहीं तो आप यहाँ नो करेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आने पर कोई हायर क्वालिफिकेशन आपकी है अगर आप इस समय कर रहे हैं तो आप यहाँ पर परसुइंग कर सकते हैं, और अगर आपकी ये कंप्लीट है तो आप कंप्लीट पर क्लिक कर देंगे। तो परसुइंग करने के बाद फ्रेंड्स आपकी इंजीनियरिंग है या नॉन इंजीनियरिंग है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें आप आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू आप इसे कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपकी एडिशनल डिटेल्स का। अब आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है या नहीं है, आप सर्विंग या रिटायर्ड या डिस्चार्ज जो डिस्चार्ज है, डिजीज एयर पर्सनल है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। आर्मी या इंडियन नेवी से या फिर किसी अदर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से आप डिस्चार्ज है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। यहाँ पर आपको फ्रेंड्स आपका देखिए जो आपके विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क है, जैसे कोई कट का निशान, कोई मोल, कोई बन का निशान है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। नहीं है तो फ्रेंड्स आप यहाँ नो पर नो मार्क की एंट्री कर देंगे। इसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है आपकी हाइट का, आपके चेस्ट साइज का और आपके वेस्ट साइज का, ये आपको यहाँ देना है। साथ में आपके जो शू साइज रहा है इंडियन रेंज में वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नीचे फ्रेंड्स अगर आपको ड्राइविंग आती है तो आप यस कर सकते हैं, आपके ड्राइविंग लाइसेंस की जानकारी आपको देनी होगी। नहीं आती है तो नो कीजिए। क्वालिफिकेशन है कोई कैटरिंग में या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। अकाउंटिंग की नॉलेज है तो यस या नो कर सकते हैं। कोई अदर स्किल है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स कोई स्पोर्ट्स अचीवमेंट है तो आप यहाँ पर उसके बारे में भी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे और सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन अब आपके एड्रेस का है। तो देखिए आपको पूरा एड्रेस, आपका जो भी हाउस नंबर है, आपकी कंट्री कौन सी है, स्टेट कौन सा है, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, पिन कोड क्या है, ये जानकारी अब आपको यहाँ पर देनी होगी। तो ये जो सेक्शन है ये पूरा सेक्शन आपके फ्रेंड्स एड्रेस से रिलेटेड है। तो आपका फ्रेंड्स जो भी एड्रेस है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। एड्रेस एंटर करने के बाद नीचे फ्रेंड्स आपको ऑप्शन मिलता है विलेज या टाउन का, पोस्ट ऑफिस का, आपके 12 डिजिट के आधार कार्ड नंबर का, और ये फ्रेंड्स ऑप्शनल है जो कि बिलोंग करते हैं जम्मू एंड कश्मीर, आसाम एंड मेघालय से। तो यहाँ पर आपके पास 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर है तो वो आप मेंशन करेंगे और उसके बाद आपका जो पिन कोड है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपका परमानेंट और कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है तो आप सेम पर कॉपी कर दीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे। इसके बाद नीचे आने पर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है आपका डोमिसाइल स्टेट, तो आपका जो भी डोमिसाइल स्टेट है वो आप सेलेक्ट कीजिए, आपका डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कीजिए और सेव एंड कंटिन्यू कर दीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का। तो यहाँ पर देखिए जो फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है ये फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो गाइडलाइन इसकी दी गई है नोटिफिकेशन में उसको ध्यान से चेक कर लें।
इसमें फ्रेंड्स देखिए जो फोटो आप अपलोड करेंगे इसमें फ्रेंड्स आपकी जो ब्लैक स्लेट होती है उस ब्लैक स्लेट पर फ्रेंड्स आपको आपका नाम और डेट ऑफ फोटो आपको मेंशन करनी होगी। अब डेट ऑफ फोटोग्राफ जो है वो अक्टूबर 2022 से पुरानी नहीं होनी चाहिए और वाइट चौक से आपको उस ब्लैक स्लेट पर नाम मेंशन करना है और डेट ऑफ फोटोग्राफ मेंशन करनी है। वाइट बैकग्राउंड के साथ आप फोटो को अपलोड करेंगे तो आपको चूज फाइल पर क्लिक करना है, फाइल को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर अपलोड करना है। और फ्रेंड्स अपलोड करने से पहले जो गाइडलाइन दी गई है वो गाइडलाइन फॉलो ज़रूर करें और बिना उस स्लेट के फोटो के बिना आप इसे अपलोड ना करें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए फाइल सेलेक्ट करने के बाद जब आप इसे अपलोड कर देंगे तो आपको देखिए जो प्रीव्यू है वो मिल जाएगा। प्रीव्यू से सेटिस्फाई होने के बाद आप इसे यहाँ से डिक्लेयर करेंगे। इसके बाद प्लेस लिखेंगे कहाँ से आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कीजिए और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से सेव एंड कंटिन्यू कर दीजिए। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपका जो फिल एप्लीकेशन फॉर्म का जो ये ऑप्शन है ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब नेक्स्ट ऑप्शन है आपके सेलेक्ट सिटी का। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और सिटी को चूज करेंगे। ये है आपका फ्रेंड्स फेज वन एग्जाम सिटी, तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और इसके बाद फ्रेंड्स आप जो भी सेंटर्स यहाँ पर चाहते हैं वो सेंटर्स आप यहाँ पर चूज कर पाएंगे। इसके लिए फ्रेंड्स आपको देखिए दोबारा से आपको जो यहाँ पर आपका कीबोर्ड है, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इसका ऑप्शन मिलता है शो कीबोर्ड का, आप इस पर क्लिक करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो ऑप्शंस दिए गए हैं इनको यूज करने के लिए आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं लेफ्ट राइट और अप एंड डाउन के, आप यहाँ से इस तरह से डाउन करते हुए आप यहाँ पर नीचे इनको लेके आएंगे। और फ्रेंड्स आप जिस भी सेक्शन को सेलेक्ट करेंगे या फिर आप जो भी यहाँ पर देखिए जो आपका जो भी सेंटर आप लेना चाहते हैं जब आप उसे सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद फ्रेंड्स आपको जो एंटर का ऑप्शन दिया गया है इस एंटर को आपको सेलेक्ट करना है। ये ऑप्शन देखिए आपका यहाँ पर आ जाएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स आप दोबारा से इसे नीचे या ऊपर जो भी आपको सेंटर लेने हैं उसको आप टिक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स जब आप पांच ऑप्शंस को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे इसके बाद देखिए पांच सेलेक्टेड का ऑप्शन आपको मिलेगा। इसके बाद आप यहाँ पर सेव सिटी प्रेफरेंस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए आपकी जो सेलेक्टेड सिटी है वो आपको अलॉट हो जाएगी। और इसके बाद फ्रेंड्स नीचे वाले ऑप्शन में जो फेज टू वाला ऑप्शन है इसमें भी अब आपको यहाँ पर इस तरह से ऑप्शन पर जाना है। इसके बाद फ्रेंड्स उस कीबोर्ड को आपको यहाँ पर ओपन करना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो नीचे वाले ऑप्शन दिए गए हैं आप यहाँ से ऊपर नीचे इसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस तरह से सेंटर्स आप यहाँ पर चूज कर लेंगे। अब यहाँ पर आपसे कहा गया है सेलेक्ट सेवन एएससी, तो आपको कम से कम सात एएससी यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने हैं और सेलेक्ट करने के बाद ही आप इसे यहाँ से सेव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जब आप यहाँ पर सभी सेंटर्स को चूज कर लेते हैं इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए इस होम वाले ऑप्शन पर आ जाना है। होम वाले ऑप्शन पर आने के बाद देखिए आपका सेलेक्ट सिटी भी यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। इसके बाद है मेक पेमेंट ऑप्शन, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे पेमेंट करने के लिए।
यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स आप देखिए आपका जो ड्राफ्ट एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप सेव करके रख सकते हैं और उसके बाद यहाँ से इसे डिक्लेयर करेंगे। डिक्लेयर करने के बाद कंटिन्यू टू पेमेंट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलेंगे, आप यहाँ पर नीचे आएंगे और यहाँ पर आने के बाद आपको फ्रेंड्स इनमें से कोई भी एक गेटवे चूज कर लेना है और चूज करने के बाद आप पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद थोड़ा सा वेट आपको करना होगा। आपके सामने देखिए बिल डेस्क ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर चाहे तो क्रेडिट कार्ड यूज़ कर सकते हैं, डेबिट कार्ड यूज़ कर सकते हैं, नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं। आप इनमें से जो भी ऑप्शन यूज़ करना चाहें पेमेंट करने के लिए अपने पेमेंट को कंफर्म करें। कंफर्म करने के बाद फ्रेंड्स जैसे ही आपका पेमेंट का ऑप्शन वेरीफाई होगा आप अपना फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख पाएंगे फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की कैसे आप Air Force Agniveer Vayu zero one slash दो हज़ार तेईस का ऑनलाइन फॉर्म मोबाइल से अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको फ्रेंड्स हमारा अपडेट पसंद आया है तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.